हेलो दोस्तों, नमस्कार। नए video में आप लोग का स्वागत है। आज इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आटा चक्की अगर आप लोग चलाते हैं तो उसमें तो सबसे पहले ये जानकारी हो गया होगा आप लोग को कि मतलब नियत मांग शुल्क जो है वो दुगना हो गया है। तो मैं इसमें दो चीज़ आप लोग को बताने वाला हूँ। नियत मांग शुल्क जो महीना में जो आता है, मान लीजिए उन्नीस सौ, दो हज़ार या बाईस सौ या अठारह सौ करके, उसको मैं एक दिन का खर्च किस प्रकार निकालूंगा वो मैं आपको साथ में शेयर करूंगा। उसके बाद आप लोग जितना यूनिट चला है उस यूनिट में कितना कुंटल अनाज पीसे हैं, वो दो चीज़ मैं बताने वाला हूँ। अगर दो चीज़ आप लोग सही से जानकारी ले लेते हैं, आप लोग अच्छे तरीक़े से चक्की चला पाएंगे और ये भी समझ में आ जाएगा आप लोग को कि मतलब कितना यूनिट और कितना लोडिंग में पीसेंगे, ताकि मेरा जो लोड होगा चक्की का मटर दोनों को मिला के जो लोड होता है उस लोड के अनुसार नियत मांग शुल्क महीना में कितना जाएगा वही मैं आज बताने वाला हूँ। अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, video को लाइक कर दीजिएगा। चलिए तो video का स्टार्ट करते हैं। होता क्या है भाई साहब कि हम लोग अगर एक महीना चक्की चलाते हैं तो लोडिंग हम लोग को जो दिया जाता है बिजली विभाग की तरफ से छः किलो का लोड दिया गया है। साढ़े सात एच पी जिनका मशीन है उनको छः किलो का लोड दिया जाता है। अगर छः किलो के अंदर में आप लोग पीसते हैं या छः किलो लेकर एवरेज पीसते हैं आप लोग लोडिंग, तो आपका नियत मांग शुल्क चौबीस सौ रुपया आएगा। इसमें कोई कटौती नहीं की जा की जाती है। इसमें होता क्या है कि मतलब छः किलो लोड में अगर जो भी व्यक्ति चक्की को चलाते हैं तो उनका जो होता है घंटे में कम से कम पाँच या छः यूनिट खर्च होता है, पाँच या छः यूनिट। अब उनका माल कितना निकालता होगा वो तो खुद जाने, मैं अपना बता देता हूँ। मैं एक घंटे चक्की चलाता हूँ, एक कुंटल माल पीसता हूँ, बस एक कुंटल। और मेरे यहाँ रेट है ओनली सिर्फ एक रुपया पचास पैसा। तो मैं अभी जो पीसता हूँ वो फोर पॉइंट जीरो सेवन या फोर पॉइंट जीरो टेन यही एवरेज में लेकर लोड पीसता हूँ। इस महीना का मेरा जो नियत मांग शुल्क है वो उन्नीस सौ रुपया। अब उन्नीस सौ रुपया हमको यह जानकारी नहीं था कि मतलब भाई साहब अगर हम कोई काम नहीं करते हैं मतलब तो उन्नीस सौ रुपया हम किस चीज़ का दें, खासकर चक्की के लिए। तो वही चीज़ मैं आपको आज बता रहा हूँ। देखिए उन्नीस सौ रुपया जो है कितना लोड में पीसे हैं, तो पहले मेरा लोड देख लीजिए। मेरा लोड है फोर पॉइंट सेवन, तीस दिन का, सॉरी तैंतीस दिन का, तैंतीस दिन का मेरा बिल आया है। तैंतीस दिन का फोर पॉइंट जीरो सेवन लोडिंग है। उस लोडिंग के अनुसार हम जो पिसाई किए हैं, अब एम्पियर के बारे में बता देते हैं। मेरा एम्पियर जो चला है चार से पाँच एम्पियर में मेरा पिसाई हुआ है, उसमें मेरा एक कुंटल माल निकला है घंटे में। चार से पाँच एम्पियर में जब पिसाई करते हैं तो पाँच यूनिट मेरा चला आता है। पाँच यूनिट आ गया तो हमारे यहाँ अभी सात रुपया तिरानवे पैसा कर दिया गया है यूनिट का खर्च।
माने बिजली वा, चक्की वालों के लिए। उसमें क्या है कि अगर पाँच यूनिट खर्च किए हैं तो आठ रुपया पकड़ लीजिए, आठ पचे चालीस रुपया ये हो गया। अगर एक कुंटल माल अगर हम लोग पीसते हैं तो उसका डेढ़ सौ रुपया हो जाएगा, तो चालीस रुपया माइनस कर दीजिएगा तो एक सौ दस रुपया बचेगा। तो ये तो मतलब एक घंटा का हो गया। उसके बाद उन्नीस सौ रुपया जो लोडिंग चार्ज मेरा लगा है उसी के बारे में बता रहा हूँ कि एक दिन का लोडिंग चार्ज मेरा कितना होगा। अब तैंतीस दिन का उन्नीस सौ रुपया नियत मांग शुल्क जो है उसको करना क्या है कि तैंतीस से भाग देना है उन्नीस सौ को। उन्नीस सौ को भाग दीजिएगा ना, एक दिन का नियत मांग शुल्क आपका निकल के चला आएगा। वो नियत मांग शुल्क निकलेगा संतावन रुपया कुछ पैसा। वो संतावन रुपया एक दिन का मेरा चार्ज है। अगर हम चक्की न भी चलाएंगे तो हमको संतावन रुपया देना पड़ेगा या उससे कम भी देना पड़ेगा, बट हमको पैसा देना पड़ेगा, यानी पचास रुपया के ऊपर में ही देना पड़ेगा। ये तो आपको पहली जानकारी थी सो मैं बता दिया। दूसरी बात बता देता हूँ, हम जो यूनिट खर्च किए हैं एक सौ सत्तर यूनिट खर्च किए हैं। अब एक सौ सत्तर यूनिट में हमको ये मालूम करना है कि कितना कुंटल अनाज हम पिसाई किए हैं। तो सबसे पहले ये देखना है एक सौ एक सौ सत्तर यूनिट जो है वो कितने दिन का है, यानी तैंतीस दिन का है। तो तैंतीस दिन का आप घंटा जोड़ लीजिए, एक घंटा में पाँच यूनिट लेती है, पाँच यूनिट एक घंटा में लेती है। तो पाँच पाँच से भाग देना है एक सौ सत्तर को, पाँच से जब भाग दीजिएगा सत्तर को तो चौंतीस निकल कर आएगा। तो चौंतीस वो क्या हुआ, घंटा हुआ, यानी चौंतीस घंटा आपका चक्की चला। तो एक घंटा में अगर एक कुंटल माल पीसते हैं तो चौंतीस घंटा में चौंतीस कुंटल माल पीसे। अब चौंतीस कुंटल जो माल आप लोग पीसे हैं उसमें अगर डेढ़ रुपया करके से जोड़ते हैं तो पौने छः हज़ार रुपया हुआ। पौने छः हज़ार में मेरा बिल इकतीस सौ रुपया का है, मेरा बचा कितना, मात्र पंद्रह सोलह सौ रुपया। तो इसी दिन के लिए हम चक्की चलाते हैं भाई साहब। आप लोग को प्रणाम करते हैं। अगर पंद्रह सौ रुपया और दो हज़ार रुपया कमाना है तो चक्की खोल के आराम से कमाइए, कोई दिक्कत नहीं है। और नहीं थोड़ा भी शर्मिंदगी है तो कहीं अलग जाके कोई फैक्ट्री में बढ़िया से काम कीजिए ताकि पाँच सौ रुपया दिहाड़ी देता है। अब बताइए, तो ये जो रेट ऊंचा नीचा करके रखा है कौन, हम और आप। अगर हम लोग ठीक रहेंगे कस्टमर भी सही रहेगा। ये चक्की वालों के ही गड़बड़ से रेट थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया गया, जो हम लोग को कुछ बचता नहीं है। ऊपर से बिजली विभाग की ओर से हम लोग को चाँप दिया गया है कस के। अब बताइए, छः किलो का लोड लिए हुए हैं। अब छः किलो के लोड पहले हम लोग को देना पड़ता था बारह सौ रुपया, अब देना पड़ता है चौबीस सौ रुपया। तो हो गया ना चक्की चलाना। इसलिए video देखकर आप लोग को चक्की नहीं खोलना है, पहले सोच लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद चक्की खोलना है। यही एक हमारे पास में जानकारी था जो आप लोग के साथ में शेयर कर दिया। अगर आप लोग को video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, video को लाइक कर दीजिएगा। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।